Hi guys, I hope you are doing great. हम लोग बात करें हमारी current affairs की वीकली रिवीजन कवर करेंगे 7 मार्च से 12 मार्च 2022 के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉप 35 एमसीक्यूज। हमारे दो चैनल्स हैं पिनेकल और Frontier IAS. दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम। साथ ही साथ for daily videos, PDF and monthly magazine आप हमारे टेलीग्राम हैंडल्स Frontier IAS और S S G L Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करें। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन देखो, किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री सारथी योजना और गुरुजी क्रेडिट कार्ड योजना प्रस्तावित की है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। करेक्ट आंसर है इसका option number C, Jharkhand. Next देखो, छत्तीसगढ़ सरकार ने राजीव गांधी भूमिहीन कृषि मजदूर न्याय योजना के तहत पारिश्रमिक को बढ़ाकर कितने रुपए प्रतिवर्ष कर दिया है? तो इसका सही जवाब था ऑप्शन नंबर ए, सात हजार रुपए। नेक्स्ट देखो, Skoch state of governance rankings में किस राज्य की सरकार ने शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? तो इसका सही जवाब था option number D, Andhra Pradesh. Next देखो, किस राज्य सरकार ने कौशल्य मातृत्व योजना शुरू की है? Very important question. Correct answer है इसका option number D, Chhattisgarh. Next है, छह आईसीसी महिला क्रिकेट विश्व कप में भाग लेने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर कौन बन गई है? I think आपको इसका आंसर पता होगा। करेक्ट आंसर है इसका option number C, Mithali Raj. Next है, दो साल के कार्यकाल के लिए एफएटीएफ के अगले अध्यक्ष के रूप में किसे नामित किया गया है? तो इसका सही जवाब था option number B, T Raja Kumar. Next है, मौजूदा कीमतों पर प्रति व्यक्ति शुद्ध राज्य घरेलू उत्पाद के मामले में कौन सा राज्य भारत में शीर्ष प्रदर्शन करने वाला राज्य बन गया है? तो इसका सही जवाब था option number D, Telangana. Next है, भारत के स्वदेशी रूप से विकसित स्वचालित ट्रेन टक्कर रोधी प्रणाली कौन सी है? तो इसका सही जवाब था ऑप्शन नंबर ए, कवच। नेक्स्ट है, किस मंत्रालय ने युवाओं में उद्यमिता को बढ़ावा देने के लिए दो विशेष पहल संभव और स्वावलंबन शुरू की है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। करेक्ट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर डी, एमएसएमई मंत्रालय। नेक्स्ट है, दूरसंचार विवाद निपटान और अपीलीय न्यायाधिकरण के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका सही जवाब था option number B, justice D N Patel. Next है, सरकार ने केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों के लिए आधुनिकीकरण योजना को कब तक बढ़ा दिया है? तो इसका सही जवाब था ऑप्शन नंबर बी, 31 मार्च 2026। नेक्स्ट है, दुधाला किस राज्य में एक फाउंडेशन द्वारा पूरी तरह से सोलराइज्ड होने वाला पहला गांव होगा? तो इसका सही जवाब था option number A, Gujarat. Next देखो, श्रीलंका भारत नौसेना अभ्यास लाइनेक्स का नौवां संस्करण किस शहर में आयोजित किया गया है? तो इसका सही जवाब था option number C, Visakhapatnam.
नेक्स्ट है, आरुषि वर्मा को 2041 जलवायु बल अंटार्कटिका अभियान में भारत का प्रतिनिधित्व करने के लिए चुना गया है। वह किस खेल से संबंधित है? तो इसका सही जवाब था option number B, shooting. Next है, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने शिक्षा मंत्रालय और यूनिसेफ के साथ मिलकर किशोरियों को औपचारिक शिक्षा में लाने के लिए कौन सा अभियान शुरू किया है? तो इसका सही जवाब था ऑप्शन नंबर सी, कन्या शिक्षा प्रवेश उत्सव। नेक्स्ट है, भारत की तेईसवीं महिला ग्रैंड मास्टर कौन बनी है? तो इसका सही जवाब था option number D, Priyanka Nutakki. Next है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर किस राज्य सरकार ने महिला उद्यमियों को सहायता प्रदान करने के लिए मातृशक्ति उद्यमिता योजना की घोषणा की है? तो इसका सही जवाब था option number A, Haryana. Next है, भारत सरकार ने स्वतंत्रता सैनिक सम्मान योजना को किस वर्ष तक जारी रखने की मंजूरी दी है? तो इसका सही जवाब था ऑप्शन नंबर सी, 2025 से 26। नेक्स्ट है, तेलंगाना सरकार ने अगले वित्तीय वर्ष से आसरा पेंशन लाभार्थियों की आयु घटाकर डैश कर दी है। तो इसका सही जवाब था option number C, 57। Comment section में बताइए कि पहले इसकी एज लिमिट क्या थी। नेक्स्ट देखो, केंद्रीय श्रम और रोजगार मंत्री भूपेंद्र यादव ने किस योजना के तहत डोनेट अ पेंशन अभियान शुरू किया है? तो इसका सही जवाब था ऑप्शन नंबर सी, प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन के तहत के संस्थान में एक नया सुपर कंप्यूटर परम गंगा तैनात किया गया है। तो इसका सही जवाब था option number D, IIT Roorkee. Next है, भारतीय हस्तशिल्प और कला और संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए किस मंत्रालय ने झरोखा कार्यक्रम का आयोजन किया है? तो इसका सही जवाब था ऑप्शन नंबर डी, दोनों ए और बी, यानी कपड़ा मंत्रालय और संस्कृति मंत्रालय। नेक्स्ट देखो, ग्लोबल फार्मा प्रमुख ल्यूपिन लिमिटेड के शक्ति अभियान का ब्रांड एम्बेसडर कौन बना है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। करेक्ट आंसर है इसका option number C, Mary Kom. Next है, सात मार्च 2022 को किस राज्य सरकार ने पाल दडवाव नरसंहार के 100 वर्ष पूरे किए? तो इसका सही जवाब है option number A, Gujarat. Next है, यून सुक येओल किस देश के नए राष्ट्रपति चुने गए हैं? तो इसका सही जवाब था ऑप्शन नंबर ए, दक्षिण यानी साउथ कोरिया। नेक्स्ट है, द्विपक्षीय अभ्यास फैल्कन टेलोन किन दो देशों के बीच आयोजित किया जाता है? तो इसका सही जवाब था ऑप्शन नंबर सी, पाकिस्तान और यूएसए। नेक्स्ट है, भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा किस बैंक को अखिल भारतीय वित्तीय संस्थान एआईएफआई के रूप में विनियमित किया जाएगा? तो इसका सही जवाब था option number A, National Bank for Financing Infrastructure and Development. Next question देखो, भारतीय खेल प्राधिकरण साई के उपनिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका सही जवाब था option number B, Nadeem Dar. Next है, इस वर्ष के सीवी कुन्हीरमन साहित्य पुरस्कार के लिए किसे चुना गया है? तो इसका सही जवाब था option number B, A Sethu Madhavan.
नेक्स्ट है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस राज्य में विश्व स्वास्थ्य संगठन global centre for traditional medicine की स्थापना को मंजूरी दी है? तो सही जवाब था option number D, Gujarat. Next है, किस देश के आर्मी रिसर्च सेंटर और centre for land warfare studies CLAWS ने अकादमिक सहयोग और जुड़ाव स्थापित करने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए? तो सही जवाब था option number A, Australia. Next है, हाल ही में किस देश के प्रसिद्ध क्रिकेट दिग्गज शेन वॉर्न का निधन हो गया? तो इसका सही जवाब था option number B, Australia. Next है, पूर्व भारतीय सेना प्रमुख जनरल एस एफ रॉड्रिक्स का हाल ही में निधन हो गया। उन्होंने किस राज्य के राज्यपाल के रूप में कार्य किया? तो इसका सही जवाब था option number C, Punjab. Next है, कौन सा देश वार्षिक मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस की मेजबानी करता है? तो इसका सही जवाब था option number A, Spain. Last question देख लो आज के सेशन के लिए। स्टडी इन इंडिया मीट 2022 का आयोजन किस देश में किया गया था? तो इसका सही जवाब था ऑप्शन नंबर बी, बांग्लादेश। बात कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट डेज एंड थीम्स की। तो विश्व मोटापा दिवस 4 मार्च, इस वर्ष के लिए थीम थी एवरीबॉडी नीड्स टू एक्ट। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च, इस वर्ष के लिए थीम है gender equality today for a sustainable tomorrow. महिला न्यायाधीशों का पहला अंतर्राष्ट्रीय दिवस 10 मार्च। विश्व किडनी दिवस हर साल मार्च के सेकंड थर्सडे को मनाया जाता है। इस वर्ष के लिए थीम है किडनी हेल्थ फॉर ऑल। बात कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स एंड ऑथर्स की। On board my years in BCCI Ratnakar Shetty की आत्मकथा है। The blue book a writer's journal Amitabh Kumar और भारत के पूर्व अटॉर्नी जनरल की जीवनी Soli Sorabjee life and times Abhinav Chandrachud ने लिखी है। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you so much. I will see you in my next session.